आमतौर पर जो रेगुलर घर है उनके अंदर जो बाथरूम होते हैं तो उनका साइज जो है वो सात बाय चार के आसपास होता है। अब इस बाथरूम को बनवाते समय लोग कुछ गलतियां करते हैं जिस वजह से उनका जो बाथरूम है उसका साइज काफी छोटा लगने लगता है और इस्तेमाल में भी काफी ज्यादा दिक्कतें होती है। तो आज का ये जो वीडियो होने वाला है यहाँ पर हम ये देखेंगे कि किस तरह से हम अपने छोटे बाथरूम को बड़ा दिखा सकते हैं, वो भी मॉडर्न स्टाइल के साथ। ऐसा बाथरूम इस्तेमाल करने में भी काफी आसानी होती है और ये काफी मॉडर्न और लग्जरी लुक भी देने का काम करता है। अब इस वीडियो में हम बाथरूम की टाइल को सिलेक्ट करने से लेके उसकी डिजाइन कौन सी लेनी चाहिए, साथ में आपको कौन सा कमोड लेना चाहिए, इस तरह की बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में देखने वाले हैं। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और काम की होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें क्योंकि इस वीडियो में बताए हुए पॉइंट आपको बाथरूम बनवाते समय काफी ज्यादा काम में आने वाले हैं। ऐसे पॉइंट की जिसकी वजह से आपका बाथरूम का साइज काफी बड़ा दिखाई देने लगेगा, और वो चीज है मिरर। जी हाँ, आपको आपके बाथरूम के अंदर मिरर को जरूर लगवाना चाहिए, खास करके अगर आप बड़े साइज वाले मिरर को लगाते हो तो इससे आपके बाथरूम का साइज काफी बड़ा दिखाई देने लगता है। ये ट्रिक आपने कपड़ों के छोटे दुकानों में जरूर देखी होगी कि वहां पर बैक साइड में एक बड़ा सा मिरर लगा दिया जाता है, जिस वजह से ऐसा लगता है कि उस दुकान का साइज जो है वो डायरेक्टली डबल है। अगर आप इस तरह के हॉरिजॉन्टल बड़े बड़े साइज वाले मिरर लगाते हो तो ये दिखने में भी अच्छा दिखाई देगा। अब नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जो कि है बाथरूम के लाइट के रिलेटेड। अब अक्सर ही लोग बाथरूम के अंदर एक छोटा सा लाइट लगा लेते हैं और उन्हें लगता है उनका काम हो गया, पर आपको ऐसा नहीं करना है। आपको आपके बाथरूम के अंदर अच्छी खासी ब्राइट लाइट लगा लेनी चाहिए। इसका फायदा यह होगा कि लाइट जो है उन टाइल के ऊपर रिफ्लेक्ट होगी, जिसकी वजह से आपका जो स्पेस है वो बड़ा दिखाई देने लगता है। और साथ में यहाँ पर आप नेचुरल लाइट का भी फायदा उठा सकते हो, क्योंकि ऑलरेडी आपकी टाइल जो है वो लाइट कलर की होगी, तो वहां पर भी नेचुरल लाइट आने के बाद काफी फ्रेश महसूस होगा। अब नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जो कि है स्टोरेज। भले ही आपका बाथरूम साइज में छोटा होता है पर वहां पर बहुत सारी चीजें आप रखते हो, जैसे कि आपकी शैम्पू की बोतल या फिर बाकी चीजें आपकी आपके बाथरूम में होती है और वो यहाँ वहां बिखरी हुई होती है, जिस वजह से अगेन आपका बाथरूम का लुक बहुत ही खराब दिखाई देता है। तो इसका पहला समाधान तो ये आ जाता है कि आप कुछ हिडन कंपार्टमेंट बना सकते हो जिसमें कि आप ऐसी चीजों को रख सकते हो। कुछ जगह पर कमोड के पीछे की जो जगह होती है वहां पर ऐसे कंपार्टमेंट आप बना सकते हो, या फिर जो मिरर आप अपने बाथरूम के अंदर लगाने वाले हो उसके पीछे भी एक स्टोरेज के लिए आप जगह बना सकते हो जहां पर आप ऐसा सामान रख सकते हो। जब आप इस तरह के हिडन कंपार्टमेंट बनाते हो और उसके अंदर अपना सामान रखते हो तो इससे आपके बाथरूम में एक नीट और क्लीन लुक मिलता है। और बाथरूम के अंदर आने के लिए जो डोर हम इस्तेमाल करते हैं उसके ऊपर की जगह भी हम स्टोरेज के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टोरेज के लिए और एक बेस्ट ऑप्शन आपके सामने आता है जो कि है बेसिन के नीचे आप इस तरह की एक वैनिटी बना सकते हो जिसमें कि आप अपना सामान आराम के साथ रख सकते हो। अब नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जहां पर आपको वॉश बेसिन सिलेक्ट करते समय यह जरूर ध्यान में रखना है कि कौन से टाइप का वॉश बेसिन आपके लिए बेस्ट रहेगा। देखिए दोस्तों, जनरली दो टाइप के वॉश बेसिन का इस्तेमाल आजकल ज्यादातर किया जाता है। पहला जो कि है अंडर काउंटर वॉश बेसिन और दूसरा जो कि है काउंटर टॉप वॉश बेसिन। अब ये जो दोनों ही टाइप के वॉश बेसिन है इनके अपने अपने एडवांटेजेस है, पर अगर आप अंडर काउंटर वॉश बेसिन लगाते हो तो इसका नुकसान ये होता है कि ये काउंटर के नीचे के तरफ होता है। इसी वजह से नीचे के तरफ जो वैनिटी होती है उसमें आपको कम स्पेस मिलती है। इसीलिए अगर आपका बाथरूम छोटा है तो वहां पर आपको ये रेकमेंड किया जाता है कि आप काउंटर टॉप वॉश बेसिन की तरफ जाओ, क्योंकि ये जो काउंटर टॉप वॉश बेसिन होते हैं ये वैनिटी के ऊपर के तरफ होते हैं, नीचे के तरफ का कोई भी स्पेस ये नहीं घेरते हैं। इसी वजह से आपको स्टोरेज के लिए भी अच्छी खासी जगह मिलती है और ये दिखने में भी अच्छे दिखाई देते हैं। तो इसीलिए आप काउंटर टॉप वॉश बेसिन के ऑप्शन की तरफ जा सकते हो। अब वीडियो में नेक्स्ट पॉइंट आता है जो कि है आपके टॉयलेट सीट के रिलेटेड। रेगुलर जो टॉयलेट बाथरूम होते हैं वहां पर या तो फ्लोर माउंटेड डब्ल्यूसी का इस्तेमाल किया जाता है या फिर वॉल माउंटेड डब्ल्यूसी का इस्तेमाल किया जाता है। अब यहां पर आपको यह ध्यान में रखना है कि आपको फ्लोर माउंटेड डब्ल्यूसी के तरफ नहीं जाना है। आपको आपके स्पेस को अगर बड़ा दिखाना है तो वहां पर आपको वॉल माउंटेड डब्ल्यूसी का इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये जो वॉल माउंटेड डब्ल्यूसी होते हैं ये एक फ्लोटिंग इफेक्ट क्रिएट करते हैं। अब ये जो फ्लोटिंग इफेक्ट होता है इसमें होता यह है कि आपकी जो फर्श है वो दिखाई देती है, जिस वजह से ऐसा लगता है कि स्पेस जो है वो बड़ी हो। इसी वजह से आप वॉल माउंटेड डब्ल्यूसी के तरफ जा सकते हो। अब यही फ्लोटिंग इफेक्ट अगर आप वैनिटी में क्रिएट करते हो तो और भी बड़ा स्पेस दिखाई देगा। आपके बेसिन के नीचे जो वैनिटी है उसे अगर आप फ्लोरिंग से थोड़ा सा ऊंचाई पे बना लेते हो तो इससे एक फ्लोटिंग इफेक्ट क्रिएट होगा जो कि स्पेस को बड़ा दिखाने में मदद करेगा। अगर आप चाहो तो ओपन शेल्फ्स का इस्तेमाल कर सकते हो जो कि दिखने में भी अच्छे दिखाई देते हैं और आपकी स्टोरेज की स्पेस की समस्या को भी खत्म कर देते हैं। उसके बाद और एक चीज होती है जो कि आपके बाथरूम को छोटा दिखाने का काम करती है, वो है इस तरह का पार्टीशन। अब बाथरूम और टॉयलेट के बीच में इस तरह का पार्टीशन बनाया जाता है और अगर आप इसके लिए कर्टन इस्तेमाल करते हो या फिर किसी डार्क चीज का इस्तेमाल करते हो तो इससे आपका बाथरूम बहुत ही छोटा दिखाई देगा। तो इसके लिए आपके सामने एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है कि आप इस तरह के ग्लास पार्टीशन का इस्तेमाल कर सकते हो, जिसके लिए टफन ग्लास का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो ट्रांसपेरेंट टफन ग्लास है इसकी वजह से आपके बाथरूम की जो डेप्थ है वो भी मेंटेन रहेगी, जिससे कि आपका स्पेस छोटा दिखाई नहीं देगा और शावर एरिया में से जो पानी है वो भी कमोड के तरफ नहीं आ पाएगा। तो जब भी बाथरूम के लुक की बात आती है तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है जो कि है आपके बाथरूम में लगी हुई टाइल्स। इन टाइल्स के ऊपर डिपेंड होता है कि आपके बाथरूम का लुक किस तरह से होने वाला है और आपका बाथरूम किस तरह से दिखाई देने वाला है। तो जब भी आप अपने बाथरूम के लिए टाइल लेने वाले हो तो सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि आपके बाथरूम के लिए आप जो टाइल का कलर सिलेक्ट करोगे वो हमेशा लाइट कलर होना चाहिए, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया था कि आपका जो बाथरूम है उसका साइज ऑलरेडी कम होता है और जब हम लाइट कलर की टाइल्स का इस्तेमाल करते हैं तो इससे ऐसा दिखाई देता है कि आपके बाथरूम का साइज जो है वो बड़ा है, क्योंकि ये जो लाइट कलर होते हैं ये लाइट को अच्छे से रिफ्लेक्ट करते हैं, इसी वजह से ऐसा दिखाई देता है कि आपके रूम का साइज जो है वो बड़ा है। अब यहाँ पर लोग गलती ये करते हैं कि वो अपने बाथरूम के लिए डार्क कलर वाली टाइल्स का सिलेक्शन कर लेते हैं। इसका नुकसान ये होता है कि बाथरूम का साइज जो है वो काफी छोटा दिखाई देने लगता है। अब अगली चीज जो कि आपको बाथरूम के टाइल में देख लेनी चाहिए वो है टाइल का साइज। बाथरूम के लिए टाइल का साइज सिलेक्ट करते समय आपको यह ध्यान में रखना है कि आपको बड़ी वाली जो टाइल है उनका चुनाव करना चाहिए।
एग्जाम्पल के लिए आप अपने बाथरूम के लिए दो बाई चार की टाइल लगा सकते हो, जो कि दिखने में भी अच्छी दिखाई देगी। अब ये जो बड़ी टाइल है, इन्हें अपने बाथरूम के अंदर लगाने का फायदा ये होता है, इनका साइज बड़ा होने के कारण टाइल जॉइंट्स काफी कम दिखाई देते हैं, यानी कि टाइल में जो पार्टीशन है वो कम दिखाई देते हैं, जिस वजह से आपका बाथरूम जो है वो बड़ा दिखाई देने लगता है। वहीं पर जब हम छोटी टाइल लगा लेते हैं तो उस छोटी टाइल में ज्यादा टाइल जॉइंट्स दिखाई देते हैं, जिसकी वजह से आपका बाथरूम जो है वो काफी छोटा दिखाई देने लगता है। तो इसीलिए बाथरूम के वॉल टाइल्स के लिए आपको बड़ी टाइल्स का चुनाव करना चाहिए। उसके बाद आपको बाथरूम के लिए ग्लॉसी फिनिश वाली टाइल का चुनाव करना चाहिए। इसके दो फायदे होते हैं। पहली चीज तो ये कि ग्लॉसी टाइल के ऊपर से लाइट अच्छे से रिफ्लेक्ट होती है और दूसरा फायदा ये होता है कि क्लीनिंग वगैरह में ज्यादा दिक्कत नहीं होती है। अब बाथरूम के लिए टाइल सिलेक्ट करते समय टाइल के ऊपर जो डिजाइन पैटर्न होते हैं उसके तरफ भी आपको खास करके ध्यान देना चाहिए। जनरली टाइल में दो टाइप के पैटर्न्स आते हैं। पहला जिसमें कि बहुत ही ज्यादा थिक और हेवी डिजाइन होता है, तो ऐसे टाइल को आपको सिलेक्ट नहीं करना चाहिए। अगर ज्यादा डेंस पैटर्न आपके टाइल के ऊपर बने हुए होते हैं और आप उन टाइल को अपने बाथरूम के अंदर लगा लेते हो तो उससे आपके बाथरूम का साइज जो है वो छोटा दिखाई देने लगता है। तो इसके बजाय आप क्या कर सकते हो, जो हल्के पैटर्न्स होते हैं यानी कि जहां पर बहुत ही थिन पैटर्न बने हुए होते हैं, ऐसी टाइल्स को आपको आपके बाथरूम के अंदर लगवा लेना चाहिए, जिससे आपका बाथरूम बड़ा और मॉडर्न दिखाई देता है। और आजकल ये जो बड़ी टाइल्स है इनमें जॉइंटलेस टाइल भी आने लगी है, जिसकी वजह से जॉइंट बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है। और जब जॉइंट नहीं दिखाई देता है तो ऐसा लगता है कि पूरी की पूरी टाइल जो है वो वन पीस में है, जो कि दिखने में काफी अच्छा दिखाई देता है। और जब आप बाथरूम के अंदर टाइल लगाते हो तब भी आपको डिजाइन के तरफ खास करके ध्यान देना है। अगर पॉसिबल होता है तो आप पूरे बाथरूम के लिए एक ही डिजाइन पैटर्न वाली टाइल लगाते हो तो ये दिखने में अच्छा दिखाई देगा। इससे ऐसा लगता है कि आपके बाथरूम का साइज भी बड़ा है। और आपको इस चीज के तरफ भी ध्यान देना है कि आपकी जो बाथरूम की वॉल टाइल्स है उससे मैच होती हुई आपकी बाथरूम की फ्लोरिंग वाली टाइल्स होनी चाहिए। टाइल लगवाते समय अगली गलती लोग करते हैं कि वो शावर एरिया में अलग टाइल लगवा लेते हैं या फिर उनका कमोड बेसिन वाला एरिया जो होता है वहां पर अलग टाइल लगा लेते हैं। इससे दो सेपरेट सेक्शन क्रिएट हो जाते हैं, जिस वजह से आपका बाथरूम छोटा दिखाई देने लगता है। और टाइल लगाते समय आपको टाइल की हाइट जो है वो सात फीट से ज्यादा लेनी है। अगर आप सीलिंग तक टाइल को टच कर लेते हो तो ये और भी बड़ा दिखाई देने लगता है। तो इन पॉइंट की मदद से आप अपने बाथरूम को बड़ा और मॉडर्न बना सकते हो। अगर आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो बहुत ज्यादा ही अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।